आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री कल 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों से साझा करेंगे अपने विचार। प्रदेश सरकार ने लिया करीब ढाई लाख लोगों को प्रतिमाह आजीविका से जोड़ने का संकल्प। सुप्रीम कोर्ट को राजनीतिक दलों द्वारा मुफ्त सेवाएँ देने की घोषणाओं से राज्यों की अर्थव्यवस्था के दिवालिया होने की आशंका। और एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट आज से, कल होगा भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों से अपने विचार साझा करेंगे। मासिक रेडियो कार्यक्रम की ये बानवेवीं कड़ी होगी। ये कार्यक्रम आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर प्रसारित होगा। ये आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और news on AIR mobile app पर भी उपलब्ध रहेगा। आकाशवाणी समाचार, दूरदर्शन समाचार, प्रधानमंत्री कार्यालय और सूचना तथा प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर भी कार्यक्रम सीधा प्रसारित होगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि मध्य प्रदेश देश का ऐसा राज्य है जहाँ बेरोजगारी की दर सबसे कम है। हमारे प्रयास प्रदेश को बेरोजगारी मुक्त बनाने का है। इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से लगभग ढाई लाख लोगों को प्रतिमाह आजीविका से जोड़ने का संकल्प लिया गया है। मुख्यमंत्री रोजगार दिवस के तहत इंदौर में आयोजित कार्यक्रम में स्वरोजगार योजनाओं से लाभान्वित हितग्राहियों को संबोधित कर रहे थे। कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री श्री चौहान ने जिले के पिचहत्तर हजार से अधिक हितग्राहियों को चार सौ छियासठ करोड़ रुपए की सहायता राशि स्वीकृत की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने दो करोड़ चौरासी लाख रुपए की लागत से बने मध्य भारत के पहले टॉय क्लस्टर का वर्चुअल शिलान्यास और उद्यमिता विकास प्रशिक्षण के लिए ई लर्निंग मॉड्यूल का शुभारंभ भी किया। इस टॉय क्लस्टर में 20 लघु इकाइयाँ स्थापित होंगी और 2000 से अधिक लोगों को रोजगार के अवसर मिलेंगे। केंद्रीय नागरिक उड्डयन और इस्पात विभाग के मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने आज मुरैना और श्योपुर जिलों में बाढ़ की स्थिति का जायजा लिया। बाढ़ प्रभावितों से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा है कि प्राकृतिक आपदा से ग्वालियर चंबल संभाग सहित प्रदेश के अन्य क्षेत्रों में बाढ़ के हालात बने, लेकिन प्रदेश सरकार, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर कंधे से कंधा मिलाकर लोगों के साथ खड़े रहे। उन्होंने कहा कि कोई भी कठिनाई इन क्षेत्रों की जनता को न हो, इसके लिए सभी लोग कार्य कर रहे हैं। श्री सिंधिया ने अधिकारियों से स्थितियों की जानकारी भी ली। अग्निपथ योजना के तहत भारतीय सेनाओं में महिला सैन्य कर्मियों की भर्ती की जा रही है। इसके लिए महिला सैन्य पुलिस भर्ती रैली 19 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक जबलपुर में आयोजित की जा रही है। इसमें मध्यप्रदेश, छत्तीसगढ़ के सभी जिलों की पात्र युवतियाँ भाग ले सकती हैं। रैली के संबंध में विशेष जानकारी प्राप्त करने के लिए W W W dot join Indian army dot N I C dot in पर सात सितंबर तक ऑनलाइन पंजीयन कराया जा सकता है। प्रदेश सरकार ने बुद्धिस्ट सर्किट से थाईलैंड को जोड़ने के लिए अहम पहल की है। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में बुद्ध भूमि भारत बुद्ध के पदचिन्हों पर यात्रा, बौद्ध विरासत का प्रदर्शन विषय पर एक भव्य प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। ये कार्यक्रम 26 से 28 अगस्त तक आयोजित है। सांची बौद्ध भारतीय ज्ञान अध्ययन विश्वविद्यालय की कुलपति डॉक्टर नीरजा गुप्ता इस कार्यक्रम के दौरान बुद्धिस्ट सर्किट पर एक विशेष व्याख्यान भी देंगी। कार्यक्रम के प्रथम दिन प्रदेश के संस्कृति और पर्यटन विभाग ने भगवान बुद्ध के जीवन वृत्त को एक प्रदर्शनी के माध्यम से प्रस्तुत किया। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या फिर AIR न्यूज़ ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। उच्चतम न्यायालय ने महसूस किया है कि राजनीतिक दलों द्वारा मुफ्त सेवाएँ और सुविधाएँ घोषित किए जाने से राज्यों की अर्थव्यवस्था के दिवालिया होने की प्रबल आशंका है। सेवानिवृत्त प्रधान न्यायाधीश एन वी रमणा की अध्यक्षता में एक पीठ ने कल कहा कि उपचार के रूप में सेवाएँ और सुविधाएँ प्रदान करने से ऐसी स्थिति आ सकती है, जिसमें धन की कमी की वजह से राज्य सरकारें बुनियादी सुविधाएँ भी प्रदान नहीं कर पाएँगी। पीठ के अन्य सदस्यों ने न्यायमूर्ति हिमा कोहली और सी टी रवि कुमार शामिल थे। शीर्ष न्यायालय ने कहा है कि सरकारें ये सौगात करदाताओं के धन का इस्तेमाल करके प्रदान करती हैं और इनका मकसद पार्टी की लोकप्रियता तथा चुनावी संभावनाओं को बढ़ाना होता है। इस मामले की अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद होगी। उच्चतम न्यायालय ने ये आदेश अधिवक्ता अश्विनी कुमार उपाध्याय और अन्य लोगों की याचिका पर जारी किया। उन्होंने चुनाव में मतदाता को लुभाने के लिए मुफ्त सुविधाएँ और सेवाएँ देने की प्रथा का विरोध भी किया। उमरिया कलेक्टर ने बच्चों के बरूहा नाला पार कर स्कूल जाने पर रोक लगा दी है और शिक्षकों को गाँव स्थित सामुदायिक भवन में जाकर बच्चों को पढ़ाने के निर्देश दिए हैं। गौरतलब है कि जिला मुख्यालय से लगभग 10 किलोमीटर दूर ग्राम सरसवाही में स्थित हायर सेकेंडरी स्कूल में पढ़ने जा रहे बच्चों के बरूहा नाले को पार करने का एक वीडियो हाल ही में सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। राजमार्ग और सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने मुंबई में एक आयोजन में बताया कि इंडियन ऑयल ने हरियाणा के पानीपत में एक लाख लीटर बायो एथेनॉल और डेढ़ सौ टन बायो बिटुमिन की दैनिक उत्पादन क्षमता वाली परियोजना शुरू की है। जो किसान पराली जला रहे हैं, उन्हें बायो एथेनॉल और बायो बिटुमिन के उत्पादन के लिए दो हजार रुपये प्रति टन का भुगतान किया जा सकता है। श्री गडकरी ने कहा है कि ध्वनि प्रदूषण पर अधिनियम बनाया जाएगा, क्योंकि जोर से हॉर्न बजाने से ज्यादा ध्वनि प्रदूषण होता है। भविष्य में हॉर्न में तबला, बांसुरी और मुख अंग की संगीतमय ध्वनियाँ होंगी।
एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट 2022 आज से दुबई में शुरू हो रहा है। इसका उद्घाटन मैच शाम साढ़े सात बजे से श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच खेला जाएगा। प्रतियोगिता का आयोजन ट्वेंटी ट्वेंटी फॉर्मेट में किया जा रहा है और इसमें छह टीमें हिस्सा ले रही हैं। मौजूदा चैंपियन भारत का मुकाबला कल पाकिस्तान के साथ होगा। फाइनल मैच ग्यारह सितंबर को खेला जाएगा। आकाशवाणी से एशिया कप के सभी मैचों का आंखों देखा हाल एफएम रेनबो सहित अतिरिक्त मीटरों पर प्रसारित किया जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय नागरिक उड्डयन और इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया कल गुना जिले के दौरे पर रहेंगे। शिवपुरी जिले में बच्चों को जानलेवा बीमारी से बचाने के लिए डीपीटी टीडी टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। जिले में यह अभियान इकतीस अगस्त तक चलेगा। बैतूल में जिला स्तरीय कार्यक्रम में विभिन्न योजनाओं के एक हजार एक हितग्राहियों को लगभग पांच करोड़ सत्तर रूपये राशि के हितलाभ वितरित किए। नर्मदापुरम जिले के मोहासा माखननगर औद्योगिक कॉरिडोर में 132 केवी का नया अति उच्च दाब विद्युत सब स्टेशन तैयार किया गया है। अशोकनगर में आज रोजगार मेले में दस कंपनियों ने भाग लिया। शहडोल जिले के नगरीय निकायों में अमृत दो योजना के तहत पेयजल व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए सत्तानवे करोड़ छियालीस लाख रुपए की स्वीकृति मिली है। देवास कृषि विज्ञान केंद्र में किसान कल्याण और कृषि विकास विभाग देवास के ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारियों और वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारियों का एक दिवसीय प्रशिक्षण आयोजित किया गया। उमरिया जिले में स्थित बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में आज से सात दिवसीय हाथी महोत्सव का शुभारंभ हुआ। इस महोत्सव में एक दर्जन से अधिक हाथी भाग ले रहे हैं। खंडवा में खेल दिवस के अवसर पर उनतीस अगस्त को पुलिस लाइन में कबड्डी प्रतियोगिता और निमाड़ क्लब में लॉन टेनिस प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री कल 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों से साझा करेंगे अपने विचार। प्रदेश सरकार ने लिया करीब ढाई लाख लोगों को प्रतिमाह आजीविका से जोड़ने का संकल्प। सुप्रीम कोर्ट को राजनीतिक दलों द्वारा मुफ्त सेवाएं देने की घोषणाओं से राज्यों की अर्थव्यवस्था के दिवालिया होने की आशंका। और एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट आज से, कल होगा भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।